तो आज फिर एक बार आ गया हूं आप सभी की प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लेके और आप सभी के प्रीशियस टाइम को सेव करने के लिए। आज का जो टॉपिक लेके आया हूं उसका नाम है Facebook lead ads to Google Sheets instant trigger. क्या सीखने वाले हैं इसमें हम? हम इसमें सीखने वाले हैं कि कैसे हम हमारे फेसबुक लीड एड्स को इंटीग्रेट कर सकते हैं हमारे गूगल शीट से, कि जब भी हमारे फेसबुक लीड एड्स से कोई भी न्यू लीड जनरेट हो तो उसकी जो डिटेल्स हैं वो तुरंत ऑटोमेटिकली ऐड हो जाए हमारे गूगल शीट्स में। अभी तक क्या होता था कि थोड़ा सा टाइम लेता था, लेकिन अभी हमने कुछ चेंजेस किए हैं जिसकी हेल्प से क्या हो रहा है कि तुरंत जैसे ही लीड जनरेट होती है वैसे ही उसका डेटा गूगल शीट्स में ऐड हो जाता है। ठीक है, तो ऑटोमेट करना होगा हमें फेसबुक लीड एड्स को गूगल शीट से। तो क्या होगा, जैसे ही फेसबुक लीड एड में कोई किसी ने भी आपका फॉर्म देखा, लीड एड फॉर्म किसी भी यूज़र ने, उसको अच्छा लगा, इंटरेस्टेड लगा, उसने फॉर्म फिल किया, आपके पास लीड जनरेट हुई, then उसकी जो डिटेल्स हैं जो भी उसने फॉर्म में फिल की हैं वो आपकी गूगल शीट्स में एज अ न्यू रो वो डिटेल्स ऐड हो जाएंगी। ये automation की हेल्प से ये होगा। और बेस्ट पार्ट तो ये है कि आपको इस automation को करने के लिए किसी भी तरह की कोडिंग स्किल्स या फिर प्रोग्रामिंग नॉलेज का आना ज़रूरी नहीं है। अगर आप एक नॉन टेक्निकल और नॉर्मल यूज़र हैं तो भी आप इस automation को बहुत ही इजीली सेट कर सकते हैं, है ना। और Pabbly कनेक्ट के बारे में थोड़ा कुछ आपको बता देता हूँ जिसकी वजह से हम ये संभव हो पाया ये जो automation है, क्योंकि आपको पता है दोनों ही डिफरेंट एप्लीकेशन है, इन लोगों का आपस में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है। तो कनेक्शन करने में हेल्प करी Pabbly कनेक्ट ने। सॉफ्टवेयर है ऐसा जो कि 100 टास्क मंथली के फ्री देता है और आप फ्री में जो है अकाउंट भी बना सकते हो। और 800 प्लस ऐसे एप्लीकेशंस हैं जिसको आप इस सॉफ्टवेयर की हेल्प से इंटीग्रेट इंटीग्रेट कर सकते हो जिन एप्लीकेशंस को। ओके, सो पूरी प्रोसेस अभी बता रहा हूँ आप लोगों को, तो फिर काई की देर है, चलिए आइए मेरे साथ स्क्रीन पे पूरी प्रोसेस जानेंगे कि कैसे करना है इस automation को सेट। ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउजर में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com, press enter. ये है ऑफिशियल वेबसाइट, क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना अकाउंट बना चुका हूँ, that's why मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा हमारा Pabbly कनेक्ट का, क्लिक करूंगा एक्सेस नाउ पर। एक्सेस नाउ पर क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly कनेक्ट का dashboard. Okay, right hand side पे क्रिएट वर्कफ्लो का ऑप्शन है, क्लिक करके अभी मैं अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे दूंगा। मैं नाम दूंगा Facebook lead ads to Google Sheets. Okay, मैंने नाम दिया है Facebook lead ads to Google Sheets. आप जो नाम चाहें वो नाम दे सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात, इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं integration में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो, एक्शन का मतलब do this, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है हमारा, हम चाहते हैं कि हमारे फेसबुक लीड एड्स के अंदर जब भी कोई न्यू लीड जनरेट हो तो ऑटोमेटिकली उस लीड की डिटेल्स जो है इंस्टेंटली ऐड हो जाए हमारे गूगल शीट्स में। तो ऐसा करने के लिए हम क्या करेंगे, फर्स्ट एप्लीकेशन में तो सबसे पहले हम चूज़ कर लेंगे फेसबुक लीड एड्स को।
देन ट्रिगर इवेंट में हम चूज करेंगे new lead instant. Okay, new lead instant को चूज कर लेंगे। देन कनेक्ट पे क्लिक करेंगे कनेक्शन के लिए, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे, then connect with Facebook lead ads पे। देन ये आ, हमसे मांगेगा एक्सेस, कंटिन्यू पे क्लिक करके हम इसको एक्सेस दे देंगे। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe, authorization successful हो गया है, फेसबुक लीड एड मेरा सक्सेसफुली कनेक्ट हो गया Pabbly कनेक्ट से। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि मेरा फेसबुक का अकाउंट जो है वो ऑलरेडी लॉगिन है, है ना। मेरा फेसबुक का अकाउंट जो है वो ऑलरेडी लॉगिन है, मैं आपको दिखा देता हूँ ओपन करके, ठीक है। सो, जैसा आप देख पा रहे होंगे मेरे सामने मेरा फेसबुक का ये अकाउंट लॉगिन है, जैसी मैथ्यू वाला। दैट्स वाई मुझे कनेक्शन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है ना। सो, यहाँ पे कनेक्टेड हो गया है, ठीक है। पेज सबसे फर्स्ट फील्ड है ये। कनेक्ट होने के बाद सर पूछ रहा है मुझसे कि सर किस पेज को इंटीग्रेट करना चाहेंगे आप, किस पेज में आपका लीड एड फॉर्म है जिस आप जिसको आप चाहते हैं कि जब भी कोई फिल करे तो उसकी डिटेल्स गूगल शीट्स में ऐड हो जाए। तो यहाँ पे पेज के अंदर मैं सबसे पहले तो वो पेज सेलेक्ट कर लूँगा। तो मेरा जो पेज है वो है बुक रिव्यू का पेज। यहाँ पे कुल चार पेजेस के नाम दिख रहे हैं आपको, इनमें से एक है बुक रिव्यू का पेज। तो इस पेज के अंदर एक फॉर्म है, है ना, जिसका नाम है कॉन्टैक्ट फॉर्म। ओके, ये फॉर्म दिखा देता हूँ आपको, कुछ इस तरह का फॉर्म है ये, है ना। इसका नाम है contact form new. Okay, book review वाले पेज के अंदर है कॉन्टैक्ट फॉर्म नाम है, और यहाँ पे first name, last name, email, phone number, ये फील्ड्स इसके अंदर हैं। तो ये वाले फॉर्म को मैं चाहता हूँ जब भी कोई फिल करे तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स जो है मेरे गूगल शीट्स में ऐड हो जाएँ। और पेजेस भी मैं आपको दिखा देता हूँ अपने ओपन करके। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ चार पेजेस हैं, तो यहाँ पे भी चार ही शो हो रहे थे ना। बुक रिव्यू वाला मैंने सेलेक्ट कर लिया। देन लीड जनरेशन फॉर्म में मैं सेलेक्ट करूँगा contact form new. Okay, so यही वाला फॉर्म है कॉन्टैक्ट फॉर्म न्यू जो मैंने ओपन करके रखा हुआ है, ठीक है। क्या करूंगा, नीचे आऊंगा, पेज एक्सेस टोकन को वैसे ही रहने देना है और यहाँ पे क्लिक करूंगा save and send test request पे। तो save and send test request पे क्लिक करने के बाद जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ शो हो रहा है waiting for webhook response. Means अब जब भी मेरे फेसबुक के जो है फॉर्म को कोई फेसबुक लीड एड के मेरे फॉर्म को कोई भी फिल करेगा इंटरनेट पे तो तुरंत ऑटोमेटिकली उसका डेटा Pabbly कनेक्ट अपने पास कैप्चर कर लेगा। तो चलिए इस फॉर्म को मैं सबमिट कर देता हूँ, है ना। मान लीजिए मेरा फर्स्ट नेम है जैसी, लास्ट नेम है मैथ्यू, ईमेल एड्रेस ये और फ़ोन नंबर ये है। नेक्स्ट पे क्लिक करके फॉर्म कर देता हूँ सबमिट। देन चल के चेक करूंगा Pabbly कनेक्ट तुरंत इसकी डिटेल्स कैप्चर करता है कि नहीं। तो मैं आ गया हूं अपने Pabbly कनेक्ट पे। यहाँ पे मैं जस्ट बस ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 12 सेकंड का वेट करूंगा और जो डिटेल्स हैं जो भी मैंने वहाँ पे उस फॉर्म के अंदर फिल करी थी वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे कैप्चर हो जाएंगी हमारे सामने। तो जैसा कि आप देख रहे हैं 8 से 9 सेकंड के बीच में जो है रिस्पांस हमारे पास तुरंत हमें रिसीव्ड हो गया है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सारी की सारी डिटेल्स जो भी मैंने ऐड करी थी, first name, last name, email address, phone number, सब कुछ यहाँ पे हमारे सामने हमें मिल गया है। मीन्स हमारा जो फेसबुक लीड और Pabbly कनेक्ट के बीच में जो integration है वो एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है। जब भी कोई फॉर्म को फिल करेगा तो 8 से 9 सेकंड के बीच में Pabbly कनेक्ट अपना डेटा यहाँ पे रिसीव कर लेगा, जो भी यूज़र ने उस फॉर्म के अंदर फिल किया है वो डेटा। ओके, अब मैं चाहता हूँ कि ये जो डेटा है ये ऑटोमेटिकली मेरे गूगल शीट्स में ऐड हो जाए, है ना, मुझे कुछ ना करना पड़े। तो उसके लिए मुझे Pabbly कनेक्ट को ऑर्डर देना होगा।
ऑर्डर देने के लिए मैं सेकंड एप्लीकेशन में चूज़ करना होगा मुझे गूगल शीट्स, सर्च करके चूज़ कर लूँगा गूगल शीट्स को। देन एक्शन इवेंट में चूज़ करूँगा ऐड न्यू रो को, देन कनेक्ट पे क्लिक करूँगा कनेक्शन के लिए, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे, then connect with Google Sheets पे। उसके बाद उस गूगल अकाउंट को चूज़ कर लूँगा जिस गूगल अकाउंट में मेरी गूगल शीट्स मौजूद है, जिसको मैं इंटीग्रेट करना चाहता हूँ Pabbly कनेक्ट से। देन कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. Connection हो गया है सक्सेसफुली, मेरा गूगल शीट सक्सेसफुली कनेक्टेड है अब Pabbly कनेक्ट से, जैसा कि आप देख रहे हैं कनेक्टेड शो हो रहा है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ सबसे पहले तो अपनी गूगल शीट्स। तो ये है वो गूगल शीट जिसका नाम है फेसबुक लीड्स डिटेल्स। ओके, मैं चाहता हूँ कि इस शीट के अंदर वो सारी डिटेल्स ऐड हो, first name, last name, email, phone number. और इसके बाद इस automation को सेट करने के बाद जितने भी लोग मेरा लीड एड फॉर्म फिल कर रहे हैं उन सभी का डेटा इसी स्प्रेडशीट में ऐड हो। तो इसीलिए मैं क्या करूँगा, यहाँ सेलेक्ट स्प्रेडशीट में चूज़ कर लूँगा फेसबुक लीड्स डिटेल्स वाली जो हमारी शीट है उसको, ये मैंने चूज़ कर लिया। ठीक है, सक्सेसफुली मैंने चूज़ कर लिया फेसबुक लीड्स डिटेल्स वाली जो है हमारी स्प्रेडशीट को। देन सेलेक्ट शीट में बाय डिफॉल्ट सिलेक्टेड है शीट वन, क्योंकि और कोई ऑप्शन ही नहीं है, एक ही शीट है, दैट्स वाई, है ना। नीचे आ जाऊंगा। अब जैसे कि मैंने चार फील्ड्स बनाई, first name, last name, email, phone number, that's why यहाँ पे चार ही फील्ड्स आई हैं, चार कॉलम्स बनाए, दैट्स वाई चार फील्ड्स आई हैं। इफ अगर मैं यहाँ पे दस कॉलम्स बनाता तो यहाँ पे दस फील्ड्स आती, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे डेटा ऐड करना है, first name, last name, email, phone number. ये डेटा मुझे कहाँ मिलेगा? ये डेटा मुझे मिलेगा यहाँ फेसबुक लीड एड से जो मिला है। तो ये वाला डेटा मुझे ऐड करना है इन ब्लैंक फील्ड्स में। ऐसा करने के लिए मुझे एक टेक्निक का यूज़ करना होगा जिसको हम कहते हैं मैपिंग। मैपिंग से हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा हमारी एक्शन एप्लीकेशन में बहुत ही ईजीली ऐड कर सकते हैं। कैसे करेंगे? तो हम यहाँ पे ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करेंगे, फर्स्ट नेम की नीचे ऑप्शन आएगा फेसबुक लीड एड्स का, क्लिक करेंगे फेसबुक लीड एड्स पे, जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन है, तो सारा डेटा ओपन हो जाएगा जो भी हमें मिला है। ओके, देन हमें यहाँ पे अपनी फर्स्ट नेम की सही वैल्यू को फाइंड करना है। ये रहा फर्स्ट नेम, जैसे ही क्लिक करके मैप कर दिया, सिंपल। इसी को कहते हैं मैपिंग। और मैपिंग करना बहुत ज़रूरी है, डेटा मैप कीजिएगा तो ही चीज़ें ऑटोमेटिकली चेंज होकर दोबारा से होंगी, अदरवाइज सेम ही रहेंगी चीज़ें, है ना। जैसे मैंने अभी फर्स्ट नेम मैप किया तो मैंने यहाँ पे नेम मैप किया है, नाम ये जैसी मैप नहीं किया है सॉफ्टवेयर के लिए। अभी जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे जैसी मैनुअली लिख देता ना तो क्या होता, अगली बार कोई दूसरा भी फॉर्म फिल करता तो उसका नाम भी जैसी ही रहता। बट मैंने अभी यहाँ पे जो नेम है फॉर्म सबमिशन करने वाले का वो मैप किया है, तो अगली बार जब कोई दूसरा फॉर्म सबमिशन करेगा तो जो भी उसका नाम होगा सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली उसका नाम यहाँ पे ऐड कर देगा। दैट्स वाई मैप करना ज़रूरी है, और मैप नहीं करोगे तो सॉफ्टवेयर नहीं कर पाएगा, ठीक है। देन आ जाते हैं लास्ट नेम, तो लास्ट नेम भी इसी तरह से हम मैप कर देते हैं, ये रहा मैथ्यू। इसी तरह से ईमेल भी मैप कर देते हैं, ये रहा ईमेल एड्रेस, और इसी तरह से फ़ोन नंबर, और ये रहा हमारा फ़ोन नंबर। क्लिक करूंगा जैसे ही save and send test request पे, यहाँ पे एक न्यू रो में इस रो के अंदर डेटा ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो क्लिक करता हूँ save and send test request पे।
तुरंत रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया। चल के चेक करते हैं हमारी गूगल शीट्स में। यस, यहाँ पे same to same data add हो गया है, first name, last name, email, phone number. तो इसकी प्रेजेंस, इस डेटा की प्रेजेंस बता रही है कि मैंने अपना automation जो है सक्सेसफुली सेट कर दिया है। मुझे जस्ट सेव पे क्लिक करना है और अब मुझे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, सारा काम सॉफ्टवेयर करेगा। क्या करेगा सॉफ्टवेयर कि जैसे ही आपके फेसबुक लीड ऐड के फॉर्म को कोई भी यूज़र फिल करेगा देख के, तो ऑटोमेटिकली आपका जो सॉफ्टवेयर है वो उसकी डिटेल्स को आपके किसके अंदर, गूगल शीट्स के अंदर ऐड कर देगा, जैसे कि जैसी मैथ्यू की की है। मैं एक काम करता हूँ और यहाँ पे आपको एक बात और बता देता हूँ कि ये इस वीडियो जो मैंने वर्कफ्लो बनाया है ना, इसका एक लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दिया है। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप ये सेम वर्कफ्लो भी अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, ठीक है। और ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को, Pabbly कनेक्ट की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट पे यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly कनेक्ट की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। थैंक्स.